अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ pizza Dough की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। ये pizza मैंने पैन पर बनाया है और ये pizza मैंने अवन में बनाया है। तो ये डो से आप pizza पैन पर भी बना सकते हैं या फिर अवन में भी बना सकते हैं। ये डो ये डो यानी कि pizza के आटा जो है आठ दिन तक फ्रिज में अच्छा रहता है। तो मैं संडे को बनाकर फ्रिज में रख देती हूँ। तो वीक में जब भी बनाना हो वो इमीडिएटली आटा निकाल कर हम इस तरह बना ले सकते हैं। ये एक दिन पुराने आटे से इस तरह का ब्राउन क्रस्ट आता है सराउंडिंग में। फ्रेश आटे से अगर आप बनाएंगे तो इस तरह का ब्राउन कलर कभी नहीं आता है सराउंडिंग्स में। ये जो कॉर्नर्स ब्राउन हुए हैं ना, ये पुराने आटे से ही होते हैं। हम pizza हट या डोमिनोज जहाँ से भी हम pizza लेते हैं, वहाँ पर वो लोग भी एक दिन पुराने आटे से ही pizza बनाते हैं। इसको बनाने के लिए यीस्ट चाहिए। पहले मैंने आधा कप पानी को माइक्रोवेव में थर्टी सेकेंड्स के लिए गर्म करने के लिए रख दिया था। ये पानी थोड़ा सा जस्ट हल्का गर्म है। अब इस पानी में हम एक टेबलस्पून शक्कर डालेंगे और इसी चमचे से एक टेबलस्पून यीस्ट डालेंगे। ये यीस्ट के लिए ठंडा पानी भी नहीं यूज़ करना और ज़्यादा गर्म पानी भी नहीं यूज़ करना, बिल्कुल जस्ट हल्का सा गर्म पानी में हमारी यीस्ट बहुत जल्दी ब्लूम हो जाती है, यानी कि एक्टिव हो जाती है। इसको मिक्स कर कर रेडी रख लेना। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे तो ये आधा कप पानी है, ये पूरा ऊपर तक आ जाएगा। ये देखिए थोड़ी देर के बाद ये पूरा ऊपर तक आ गया और थोड़ी देर मैं वेट करूँगी तो ये कप से नीचे निकल जाएगा। तो मैं अब इसके बाद इसके डो की यानी कि आटे की तैयारी करूँगी। इसमें मैंने डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है और दो कप Maida है। इसमें एक टीस्पून यानी कि छोटे चाय के चमचे से नमक लिया है। ये रेसिपी मैंने बहुत सारी कुक बुक्स में फॉलो की है। बहुत सारे कुक बुक्स में यही रेसिपी वो लोग रिकमेंड करते हैं और घर में भी मैंने बहुत मर्तबा ट्राई किया है, तो ये बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है। इसको हम अच्छे से नमक को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बीच में एक छोटी सी वेल बना लेंगे। इसके बाद ये पूरा कप में का पानी डाल देना और इसको हल्के हाथ से मिक्स करते रहना। और उसके बाद ये पूरा यीस्ट का पानी जब ख़त्म हो जाएगा तो थोड़ा सा नॉर्मल पानी से ही, ठंडा पानी नहीं यूज़ करना, थोड़ा सा नॉर्मल पानी से ही यूज़ कर लेना ताकि एक डो बन जाए। इसका डो पतला रहता है, ज़्यादा गाढ़ा नहीं होता। मेरा यीस्ट का पानी ख़त्म हो गया तो मैंने थोड़ा सा नॉर्मल पानी ले लिया। अगर आपके पास स्टैंड मिक्सर है तो स्टैंड मिक्सर यूज़ कर लेना। मैं इस आज इसको इसी तरह हाथ से ही बना रही हूँ। ये आटा थोड़ा सा पतला रहता है, स्टिकी रहता है, गूंदने में मुश्किल होती है, तो इसको बस इस तरह स्टिकी डो बनाकर इसके ऊपर थोड़ा सा ऑलिव ऑयल लगाकर हम इसको रेस्ट होने के लिए रख देंगे। ऑलिव ऑयल नहीं है तो नॉर्मल वेजिटेबल ऑयल लगा देना। ये आटा बहुत ज़्यादा स्टिकी है, पूरा उंगलियों को लगता है, तो इस तरह स्टिकी आटे से ही pizza बनता है।
Pizza dough की एक और पहचान ये होती है कि वो बहुत लाइट होता है, बहुत हल्का होता है। ये अपने चपाती के आटे की तरह हेवी नहीं होता। अब पूरे आटे को ऑयल लगाना है। इस आटे को राउंड इस तरह आप घुमाकर पूरे को ऑयल लगाकर इसी में रख देना। आप किचन टॉप पर या फिर कहीं गर्म जगह पर इसको रख देना एक घंटे के लिए। एक घंटे के बाद ये पूरा साइज़ इसका डबल हो जाता है। अब मैं इसको ढककर रख दूँगी। ये आटे से आप pizza बना सकते हैं या ये पिज़्ज़े के लिए काम आता है और दूसरे इसके और भी रेसिपीज़ है, जैसे कि ptrezal या और चीज़ ब्रेड स्टिक्स और दूसरे भी हैं जो भी मैं ये आटे की बेसिक रेसिपी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। उसके बाद दूसरे रेसिपीज़ मैं आने वाले वीडियोस में शेयर करूँगी। देखिए अब इसका एक घंटे के बाद इसका साइज़ डबल हो गया है। अब ये परफेक्ट है। अब मैंने एक एयर टाइट बॉक्स ले लिया। ये बॉक्स को भी मैंने पूरा ऑयल लगा लिया है। तो अब इसको मैं एक बार थोड़ा सा गूंद लूँगी और इस बॉक्स में डालकर रख दूँगी फ्रिज में। ये फ्रिज में आठ दिन तक अच्छा रहता है। आपका जब भी pizza बनाने का मन करे उसको निकाल लेना। इसमें बड़े साइज़ के दो pizza होते हैं, जो ट्वेल्व इंच का pizza होता है, या फिर आप छोटे पिज़्ज़े बनाएंगे तो इसमें तीन या चार पिज़्ज़े बन जाते हैं आराम से। अब इसको इस तरह ढक्कन टाइट लगा देना। ये मैं ब्रेकफास्ट pizza बना रही हूँ। ये बहुत अच्छा रहता है ब्रेकफास्ट pizza. कभी भी आप सुबह में बनाने का कुछ भी आपको ब्रेकफास्ट बनाना समझ नहीं आ रहा तो इस तरह आप ब्रेकफास्ट pizza बना सकते हैं। एक पिज़्ज़े थोड़ा सा आटा ले लिया मैंने, इसको इस तरह बेलना है, इसमें थोड़ा बारीक होल्स कर कर इसको सेक लेना है। एक साइड ये जब इस तरह के बबल्स आएंगे तब इसको फ्लिप कर लेना है। फ्लिप कर कर दूसरी साइड भी एक मिनट के लिए पकाना है। इसके बाद इसके ऊपर हम थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ डालेंगे और जो साइड ज़्यादा सिका हुआ है उसको ऊपर ला लेना, जो कम सिका हुआ है उसके ऊपर हम चीज़ और पालक डालेंगे। चीज़ के अंदर मैं नमक और काली मिर्ची ऐड कर रही हूँ। इसमें pizza सॉस नहीं डालते, बस पालक डालते हैं। पालक और चीज़ का कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा रहता है और ये फटाफट तवे पे बन जाता है। आप रोटी के बजाय इस तरह ब्रेकफास्ट pizza भी बना सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा मोज़रेला चीज़, मैंने नमक और काली मिर्ची ज़्यादा डाला है क्योंकि ब्रेकफास्ट में बना रहे हैं, थोड़ा सा काली मिर्ची का टेस्ट अच्छा आता है। और पालक डाला है, जितना ही पालक एक पिज़्ज़े के ऊपर आती है उतनी पालक डाल लेना। चाहे तो पालक कट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसी तरह साबित ही रखा है।
फिर इसके बाद हम इसके ऊपर चीज़ डाल देंगे और इसको मैं पैन पर ही बनाऊंगी। पैन पर ढककर दो मिनट के बाद देखना ये चीज़ मेल्ट हो जाती है। चीज़ मेल्ट होने के बाद निकाल देना। ये आटा बिल्कुल हल्का और फ्लफ़ी रहता है। इसको मैंने ढककर बनाया है दो मिनट के बाद। इसके बाद देखिए इसका ब्राउन, इसके नीचे का क्रस्ट इस तरह का ब्राउन हो जाता है। जब इसका क्रस्ट बिल्कुल ब्राउन कलर का हो जाए तब निकालना और कट करना। जब आप कट कर कर देखेंगे तो बिल्कुल लाइट रहेगा ये आटा और ये pizza भी बिल्कुल हल्का रहेगा आपके हाथ में। तो इसका मतलब आपका आटा परफेक्ट है और ये pizza भी, इसका pizza का टेस्ट भी जब अच्छा आता है।
आप भी ये रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। अल्लाह हाफिज़।